अड़सठ साल से ज्यादा उम्र की हो चुकी mayawati और उनकी पार्टी बीएसपी बड़े संकट के दौर में है और उन्हें इस हालत तक पहुंचाने में अखिलेश यादव के PDA फॉर्मूले और भीम आर्मी के चंद्रशेखर का बड़ा योगदान है। 2024 के लोकसभा चुनाव के नतीजों ने बीएसपी के संकट को और बढ़ा दिया है। 2019 के लोकसभा चुनाव में 10 सीटें जीतने वाली बीएसपी 2024 में एक बार फिर 2014 की तरह जीरो पर आ गई है। लोकसभा और विधान परिषद से पूरी तरह गायब हो चुकी बीएसपी का यूपी विधानसभा में केवल एक सदस्य है और उसका वोट प्रतिशत चुनाव दर चुनाव कम होता जा रहा है। पिछले कई दशकों में यूपी में कांग्रेस से आगे रहने वाली बीएसपी 2024 में कांग्रेस से सीटों के मामले में तो पिछड़ी ही, वोट प्रतिशत के मामले में भी पीछे रह गई। बीएसपी की इस हालत के लिए वैसे तो कई फैक्टर जिम्मेदार हैं, लेकिन उसे सबसे ज्यादा चोट पहुंचाई है अखिलेश यादव की PDA की रणनीति ने। इसके साथ साथ बीएसपी के दलित वोट बैंक में सेंध लगाने का काम भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर ने भी किया है। लोकसभा चुनाव के लिहाज से हालत तो बीएसपी की 2014 में भी खराब थी, लेकिन तब भी उसका वोट प्रतिशत 2019 से ज्यादा था। 2014 में 19.77 प्रतिशत वोट के साथ बीएसपी को जीरो सीट मिली थी, जबकि 2019 में 19.43 प्रतिशत वोट के साथ उसे 10 सीटें मिली। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि 2019 में mayawati के साथ समाजवादी पार्टी की ताकत भी थी, लेकिन जब 2024 में अखिलेश अपने PDA फॉर्मूले के साथ मैदान में उतरे तो बीएसपी के पैरों तले जमीन पूरी तरह से खिसक गई। उसकी सीट तो जीरो हुई ही, साथ ही उसका वोट भी 10 प्रतिशत घटकर लगभग साढ़े नौ प्रतिशत हो गया। रही सही कसर चंद्रशेखर आज़ाद की आज़ाद समाज पार्टी कांशीराम ने पूरी कर दी। आज़ाद समाज पार्टी ने ज़्यादा सीटें तो नहीं जीती, लेकिन उसने बीएसपी को एक ऐसा घाव दिया है जिसका दर्द आज तक बीएसपी को परेशान कर रहा है। चंद्रशेखर ने यूपी में उस नगीना सीट पर जीत हासिल की जहां बड़ी संख्या में दलित वोटर्स मौजूद हैं। बीएसपी के लिए बड़ा झटका यह नहीं था कि नगीना से चंद्रशेखर आज़ाद जीत गए, बल्कि यह था कि चंद्रशेखर ने बीएसपी को चौथे स्थान पर धकेल दिया। यह सब तब हुआ जब खुद mayawati के भतीजे akashanand चुनावी मैदान में चंद्रशेखर का मुकाबला कर रहे थे। आकाश ने नगीना में एक पब्लिक मीटिंग करके चंद्रशेखर के खिलाफ मोर्चा खोला था। खुद mayawati ने नगीना के लोगों से बीएसपी के वोट के लिए अपील की थी। 2024 के लोकसभा चुनाव प्रचार के दौरान akashanand bsp के नेशनल कोऑर्डिनेटर थे और बीएसपी में mayawati के उत्तराधिकारी थे। हालांकि बीच चुनाव में mayawati ने आकाश को बीएसपी के नेशनल कोऑर्डिनेटर पद से और अपने उत्तराधिकारी होने के हक से वंचित कर दिया था। mayawati ने मई में akashanand को दोनों पदों से हटा दिया था। हालांकि अब लोकसभा चुनाव में दुर्गति होने के बाद mayawati को समझ में आ गया है कि अगर akashanand को बीएसपी में बड़ी जिम्मेदारी नहीं दी गई तो पार्टी का हश्र इससे भी बुरा हो सकता है। इसीलिए mayawati ने आकाश को फिर से नेशनल कोऑर्डिनेटर बना दिया है और अपना उत्तराधिकारी भी घोषित कर दिया है। लोकसभा चुनाव में हार की समीक्षा के बाद mayawati ने यह फैसला भी किया कि बीएसपी यूपी में 10 सीटों पर होने वाले विधानसभा उपचुनाव में भी हिस्सा लेगी।
अब से पहले बीएसपी आमतौर पर उपचुनाव से दूर रहती थी, लेकिन अब अपना दलित वोट बैंक अखिलेश के PDA और चंद्रशेखर की आजाद समाज पार्टी में जाता देखकर बीएसपी ने उपचुनाव में भी ताकत आजमाने का फैसला किया है।